Alright, check it out guys, स्वागत है आपका Stone Techx में। दोस्तों वीवो ने इंडियन मार्केट में अपना एक और किलर स्पेक्स वाला 5G smartphone launch कर दिया है, जो कि Vivo y55s 2023। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Vivo 55s 2023 की कंप्लीट डिटेल के बारे में। यह मोबाइल इंडिया में कब लॉन्च होगा, किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होगा, क्या इसके फीचर्स होंगे और क्या आपको ये मोबाइल लेना चाहिए या फिर नहीं, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले के बारे में, जिसमें आपको 6.58 इंचेस के एक IPS LCD display आपको देखने को मिलेगी। एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा और स्क्रीन डेंसिटी 401 ppi होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो इस मोबाइल में गोरिल्ला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर बात करें इस मोबाइल के वेट की, तो ये मोबाइल आपको 187 ग्राम का देखने को मिलेगा, जो कि काफी ज्यादा लाइट वेट होगा और इस मोबाइल का रिफ्रेश रेट 60 हर्ट्ज होगा। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एक डिसेंट डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी और इस मोबाइल का लुक और डिजाइन भी काफी आपको क्लासी देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल का बिल्ड की, तो इस मोबाइल में फ्रंट ग्लास होगा और बैक ऑफ फ्रेम आपको प्लास्टिक का देखने को मिलेगा। आप चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ऑपरेटिंग सिस्टम, चिपसेट और जीपीयू के बारे में। इस मोबाइल में एंड्रॉइड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। चिपसेट MediaTek Dimensity 700 होगा और जैसा कि आपको पता ही है कि MediaTek Dimensity 700 gaming के लिए कितना बेस्ट होता है, तो इस मोबाइल में आपको गेमिंग एक्सपीरियंस भी काफी अच्छा देखने को मिलेगा और गेमिंग के वक्त आपको हीटिंग इशू बिल्कुल भी ना के बराबर देखने को मिलेगा। अगर बात करें इस मोबाइल के जीपीयू की, तो इस मोबाइल में माली G57 MC2 GPU आपको देखने को मिल जाएगा, जिससे कि आपको इस मोबाइल के ग्राफिक्स भी काफी अच्छे देखने को मिलेंगे। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एक अच्छी क्वालिटी का प्लेटफॉर्म आपको देखने को मिलेगा। आप बात करते हैं इस मोबाइल के मेन कैमरे की, जिसमें 52 और 2 मेगापिक्सल का एक ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिलेगा। कैमरा फीचर में इस मोबाइल में HDR और डुअल LED flash का फीचर भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें मेन कैमरे की वीडियो क्वालिटी की, तो आप इस मोबाइल से 1080p में काफी अच्छी क्वालिटी के फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं। अगर बात करें सेल्फी कैमरे की, तो इस मोबाइल में 8 मेगापिक्सल का एक फ्रंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी 1080p होगी। ओवरऑल देखा जाए तो इस मोबाइल में एक डिसेंट कैमरा सेगमेंट आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस मोबाइल के अगले सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल की मेमोरी के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कार्ड स्लॉट की, तो इस मोबाइल में माइक्रो SD card slot आपको देखने को मिलेगा। इंटरनल मेमोरी 128 GB होगी। अगर बात करें इस मोबाइल के रैम की, तो यह मोबाइल आपको 4 GB और 6 GB के वेरिएंट में देखने को मिल जाएगा। अगर बात करें साउंड क्वालिटी की, तो इस मोबाइल में एक डिसेंट क्वालिटी का आपको लाउड स्पीकर देखने को मिलेगा और 3.5 mm जैक का फीचर भी इस मोबाइल में होगा। अगर बात करें फिंगरप्रिंट सेंसर की, तो इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर आपको साइड माउंटेड देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपको इस मोबाइल में प्रॉक्सिमिटी एक्सेलेरोमीटर और कंपास जैसे सारे सेंसर भी देखने को मिल जाएंगे और आपको इस मोबाइल में गायरोस्कोप का एक डेडिकेटेड सेंसर भी देखने को मिलेगा।
आप बात करते हैं इस मोबाइल के बैटरी के बारे में, जिसमें 5000 mAh की एक बड़ी LiFePO battery आपको देखने को मिलेगी। और चार्जिंग की बात करें तो इस मोबाइल में 18 वाट के फास्ट चार्जिंग का फीचर भी होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के कुछ कॉमन फीचर्स की तो इस मोबाइल में 2.0 टाइप C USB port आपको देखने को मिलेगा और इंफ्रारेड पोर्ट का फीचर इस मोबाइल में नहीं होगा। अगर बात करें NFC की तो इस मोबाइल में NFC का फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। अब चलते हैं इस मोबाइल का सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के कलर, प्राइस और रिलीज डेट की। सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के कलर की, तो यह मोबाइल आपको ब्लैक और ब्लू कलर में देखने को मिलेगा। इंडिया में इस मोबाइल का प्राइस 20,590 होगा। अगर बात करें इस मोबाइल के रिलीज डेट की तो यह मोबाइल अभी इंडिया में रिलीज नहीं होगा, आपको इस मोबाइल के लिए अभी थोड़ा और वेट करना होगा। ओवरऑल देखा जाए तो वीवो की तरफ से आपको इस मोबाइल में सारी फीचर काफी डिसेंट देखने को मिलेंगे। मेरे अकॉर्डिंग अगर आपका 20,000 का बजट है तो आपको ये मोबाइल जरूर लेना चाहिए। चलिए अब सबसे आखिर में बारी आती है इस मोबाइल के रेटिंग की, तो इस मोबाइल के सारे फीचरों को देखते हुए इस मोबाइल की स्टोन रेटिंग होगी 6.5 आउट ऑफ 10। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना और कमेंट करके बताना आपको वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।